UP LOWER PCS VACANCY 2024 को लेकर बड़ी अपडेट है। देखिए 2024 में वैकेंसी आएगी या 2025 में आएगी, पहले ही स्पष्ट कर चुका हूँ। लेकिन कुछ ऐसे पद हैं जो कि ऐड होने वाले हैं और पदों की संख्या बढ़ने वाली है। तो पूरी खबर इस वीडियो में दूंगा, साथ साथ UPSC RO ARO exam को लेकर जानकारी दूंगा कि दो शिफ्ट में परीक्षा होगा, चार शिफ्ट में परीक्षा होगा, आठ शिफ्ट में परीक्षा होगा, दो दिन होगा, तीन दिन होगा, एक दिन होगा, पूरी जानकारी दूंगा क्या चर्चाएं हैं और क्या चल रहा है। निकाय में बम्पर भर्ती को लेकर बड़ी अपडेट दूंगा। बिहार में दो लाख चौदह हजार नई भर्तियों को लेकर बड़ी अपडेट दूंगा, तो वीडियो को पूरा वॉच करते रहिए। उससे पहले अगर आप UP triple S C ANM भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं और सबसे बेहतरीन बुक के तलाश में हैं, तो आपके लिए अब तक का सबसे ज़बरदस्त बुक, जिससे आपके नंबर जो है बढ़ सकते हैं और आपके सिलेक्शन के चांस भी बढ़ सकते हैं। बस थोड़ी आपको मेहनत करनी पड़ेगी। तो आइए जान लेते हैं। यूपी ट्रिपल एस सी के माध्यम से एएनएम भर्ती का विज्ञापन जारी किया जा चुका है। इसकी परीक्षा होने वाली है। इसकी परीक्षा 2025 में कंडक्ट कराई जाएगी। आपके पास बहुत कम समय बचा है। अगर कम समय में बेहतर तैयारी चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपका एएनएम भर्ती में सिलेक्शन हो जाए, आप स्वास्थ्य कार्यकर्ता बन पाए, तो चक्षु प्रकाशन ने आपके लिए ज़बरदस्त बुक तैयार किया है। इस बुक के माध्यम से प्रैक्टिस करके अपनी तैयारी को बहुत ही बेहतर कर पाएंगे, जिससे आपका स्वास्थ्य कार्यकर्ता यानी कि यूपी एएनएम भर्ती में सिलेक्शन हो जाएगा और आप सरकारी नौकरी पा जाएंगे। इसमें जो भी प्रश्न आपको देखने को मिलेगा परीक्षा पाठ्यक्रम पर आधारित होगा। 25 प्रैक्टिस सेट होगा जो कि महत्वपूर्ण प्रश्न सहित होगा, भर्ती परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। 2500 से ज़्यादा बहुविकल्पीय प्रश्न होगा जो कि व्याख्यात्मक हल सहित होगा, जिससे आपको समझने में आसानी होगी। और एक साल पेपर होगा जो कि व्याख्यात्मक हल सहित होगा। प्रश्नों की क्वालिटी देखकर आप मुग्ध हो जाएंगे, बहुत ही खुश हो जाएंगे। जैसा कि आपने स्क्रीन पर देख रहे हैं कितने गजब के प्रश्न हैं जो कि भर्ती परीक्षाओं में पूछे जरूर जाते हैं और इस माध्यम से आपका अच्छा स्कोर आएगा। जब अच्छा स्कोर आएगा तो आपका सिलेक्शन होगा। चाहते हैं तो अगर आप सिलेक्शन चाहते हैं तो ज़रूर आप इस बुक को मंगवाएं और अपनी तैयारी को बेहतर करें। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, आपको बुक कैसे परचेज करना है आपको जानकारी मिल जाएगी, लिंक मिल जाएगा। अब मैं बात करूंगा सबसे पहले लोअर पीसीएस वैकेंसी को लेकर। जैसा कि मेरे द्वारा बहुत पहले आपको बताया गया था कि 400 से ज़्यादा पदों का अधियाचन यूपी ट्रिपल एस सी को प्राप्त है। पदों की संख्या 1200, 1300, 1400 हो सकती है। कई बार बता चुका हूं, लेकिन अभी हुई नहीं है। अगर कोई कहता हो गई तो मैं इसकी गारंटी नहीं लेता हूं, हो गया है। आपको बता दें कि अधिशासी अधिकारी की जो वैकेंसी होती है वह लोअर पीसीएस के अंतर्गत मुझे जहां तक जानकारी आता है तो लगभग 150 से ऊपर पद जो है लोअर पीसीएस में इसको ऐड कर दिया जाएगा।
इसको भी ऐड किया जाएगा। तो इसी प्रकार से जो है कई पद ऐड होने वाले हैं। खाद्य निरीक्षक के चौंसठ पद ऐड हो सकते हैं, जो कि लोअर पीसीएस के अंतर्गत ऐड हो सकता है। तो इसी प्रकार से पदों की संख्या लगभग बारह तेरह सौ तक जा सकता है। अगर समय से अधियाचन पहुंच गया तो बारह तेरह सौ तक जा सकता है, लेकिन यह तभी जाएगा जब पेट 2024 से इसका विज्ञापन आएगा। वैसे मैंने आपसे बोला है कि ज़्यादा संभावना पेट 2024 से है। पेट 2023 से अगर आता है तो पदों की संख्या काफ़ी कम रहेगी। 400 से ज़्यादा पदों का अधियाचन प्राप्त है। हाँ, दो तीन सौ का और अधियाचन 400 का प्राप्त हो जाए तो लगभग 700 ले, से लेकर 1000 के बीच में पदों की संख्या हो सकती है। लेकिन अगर ये 24 में कन्वर्ट हो जाता है, 2024 में विज्ञापन आता है, तो पदों की संख्या बढ़कर जो है 1200 1000 से लेकर 1300 1400 तक हो सकता है। तो यह बिग वैकेंसी कही जाएगी, बहुत बड़ी वैकेंसी कही जाएगी, जिसका माध्यम होगा UP triple S C. UP triple S C के माध्यम से इन भर्तियों का विज्ञापन जारी होगा। तो फिर मैं स्पष्ट करना चाहता हूं कि कम चांसेज है कि पर दो हज़ार तीस से वैकेंसी आए। आएगी तो पदों की संख्या 700 से लेकर 1000 के बीच होगी, इससे ज़्यादा नहीं होगी। कम भले हो जाए, क्योंकि 400 से ज़्यादा पदों का अधियाचन यूपी ट्रिपल एस सी प्राप्त है। तो आप हमसे जुड़े रहेंगे तो आपको ऑथेंटिक जानकारी देता रहूंगा। अब मैं बात करूंगा आर ओ आर वैकेंसी को लेकर। जैसा कि आपको मालूम होगा कि परीक्षा को लेकर काफ़ी संघर्ष किया गया, बाईस तेईस की परीक्षा पोस्टपोन कर दी गई। आप लोग सोच रहे होंगे कि जिस तरह से पीसीएस प्रीलिम्स जो है एक शिफ्ट में कराने की प्लानिंग चल रही है, उसी प्रकार से आर ओ आर ओ की परीक्षा एक शिफ्ट में कराई जाए, अवश्य कराई जाएगी। आप लोग परेशान मत होइए। देखिए, अगर एक से ज़्यादा शिफ्ट में परीक्षा होता है तो काफ़ी नुकसान आपको देखने को मिल सकता है, जिसमें जो है कि प्रत्येक प्रश्न में जो है आठ से दस गलत विवादित प्रश्न होते हैं, तो नॉर्मलाइजेशन का खेला ऊपर नीचे सबको कर देगा। जो अच्छा पढ़ने में एजुकेटेड अच्छा लड़का होगा, बहुत ही शिक्षित लड़का होगा, जो दिन रात एक करके पढ़ाई कर रहा होगा, वो बहुत आगे ना जाके बहुत पीछे भी हो सकता है। और जो कम पढ़ा लिखा बच्चा है, जो कम पढ़ता लिखता है, वो आगे थोड़ा चल जाएगा। मेरा कहना मतलब जो कंपेरिजन किया जाए कि एक बहुत ज़्यादा जो दस घंटे पढ़ता है, एक पाँच घंटे पढ़ता है, तो पाँच घंटे वाला दस घंटे से आगे जा सकता है, भले कितना भी वह धुरंधर हो पढ़ाई में। दो दिन तीन शिफ्ट में परीक्षा कराने पर तीनों शिफ्ट में पेपर आउट होने का खतरा रहता है। यह भी बहुत दुर्लभ स्थिति है।
परीक्षा का खर्च भी बढ़ जाता है, यह भी बड़ी बात है। जिन विद्यालयों को परीक्षा केंद्र बनाया जाएगा, परीक्षा के कारण इंगेज रखने से वहाँ लाखों बच्चों की पढ़ाई प्रभावित होती है। प्रिंटिंग प्रेस से जो है पेपर आउट होने का खतरा बढ़ जाता है। तो अभ्यर्थियों ने आयोग से कहा, भैया हमारा भी तो सुझाव मान लीजिए, हम भी पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, तो भाई भविष्य में हम भी कुछ अच्छा करेंगे, तो अगर आप हमारा सुझाव मानेंगे तो मुझे एक प्रकार से ट्रेनिंग भी मिल जाएगी। तो अभ्यर्थियों ने कहा कि आप जो है सभी यूनिवर्सिटी जो हैं, महाविद्यालय जो हैं, इंजीनियरिंग कॉलेज जो हैं, पॉलिटेक्निक, आईटीआई, मेडिकल कॉलेज आदि को परीक्षा केंद्र बनाएँ। केंद्र बनाए जाने वाले निजी शिक्षण संस्थानों में परीक्षा के लिए सरकारी कर्मचारी लगाए जाएँ। भले आप मेडिकल कॉलेज में सेंटर बना रहे हैं, यूनिवर्सिटी में सेंटर बना रहे हैं, अगर आपको वहाँ पर ड्यूटी करने वाले तो प्राइमरी वालों को भेज दीजिए और लोगों को भेज दीजिए, आपकी परीक्षा साकुशल संपन्न हो जाएगी विदाउट किसी गड़बड़ी के। अभ्यर्थियों ने सुझाव दिया है और अभ्यर्थियों ने जो सुझाव दिया बहुत जबरदस्त सुझाव दिया है। केंद्र को लेकर उन्होंने बात कहा कि केंद्र जो है, केंद्र को लेकर जो बात किया गया है अभ्यर्थियों के द्वारा कि केंद्र बनाए जाने वाले निजी शिक्षण संस्थानों में परीक्षा के लिए सरकारी कर्मचारी लगाए जाएं। जैसा कि मैंने कहा कि आप कोई भी कर्मचारी, लेखपाल को भी लगा सकते हैं, इत्यादि को भी लगा सकते हैं। और अभ्यर्थियों के मन में जो संशय है कि कमेटी की जो रिपोर्ट आएगी वो क्या होगा, तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं अभी स्पष्ट, आपकी परीक्षा एक ही दिन इनको करानी पड़ेगी, नहीं तो पांच लाख पीसीएस के कैंडिडेट थे और आपने धरना देखा होगा, हालत खराब हो गया इनका, वापस लेना पड़ा, नॉर्मलाइजेशन खत्म करना पड़ा। इसमें तो दस लाख छिहत्तर हजार कैंडिडेट हैं, दुगने का अंतर है। अगर इनका धरना शुरू हो गया दोबारा और ये वही नॉर्मलाइजेशन वाला खेला करने का प्रयास किए, और शंकराचार्य ने जो कहा कि हमारे एक बच्चे को समीक्षा अधिकारी बनाना है, अगर वो वाला खेला करने का प्रयास किए, शंकराचार्य क्या देव पता नहीं कौन से गुरुजी हैं, मैं तो नाम नहीं जानता हूँ इतना और मैं ध्यान भी नहीं देता हूँ इतना, लेकिन मैं जब एक वीडियो सुना तो उसमें कह रहे थे समीक्षा अधिकारी बनाना है आपको, समीक्षा अधिकारी बात मानेंगे। आप बताइए, एक पढ़ा लिखा व्यक्ति, एक बहुत ज़्यादा मेहनत करने वाला व्यक्ति का सिलेक्शन नहीं हो रहा है, अभ्यर्थी का सिलेक्शन नहीं हो रहा है, वहाँ तो पीठ थपथपा देने से, कह देने से सिलेक्शन हो रहा है। और दैनिक भास्कर समाचार पत्र को आप देखेंगे तो आपको जानकारी मिलेगी किस तरह से अधिकारी और रिश्तेदारों को भरा गया है। विधान परिषद, विधानसभा एक उसी में वैकेंसी आई थी, तो आप सोचिए तो इनको एक दिन ही परीक्षा करानी पड़ेगी, चिंता आप मत करिए। आपकी परीक्षा 15 मार्च के बाद या फिर 15 अप्रैल के पहले, यानी कि अप्रैल के प्रथम पखवाड़े में होगी। उम्मीद है कि 10 अप्रैल के पहले आपकी परीक्षा हो जाए, चिंता मत करिए आप, एक दिन में परीक्षा होगी, नहीं होगा तो सब आगे देखा जाएगा क्या होगा। चलिए एक बड़ी अपडेट के बारे में आपको जानकारी दे दूँ। बिहार में दो लाख चौदह हजार नई भर्तियाँ जल्द होंगी और ये आपके लिए खुशखबरी है, पाँच लाख से ज्यादा भर्तियाँ हो चुकी हैं। आपको बता दें कि विधानसभा चुनाव से पहले कुल पाँच लाख पदों पर भर्ती की तैयारी है और यह टारगेट जो दस से बारह लाख करने की है। तो दो लाख ग्यारह हजार से अधिक पदों पर जो है रिक्तियों की सूची संबंधित आयोग को भेज दिया गया है। दो लाख अस्सी हजार और पदों पर नियुक्ति के लिए अधियाचना की प्रक्रिया जारी है। कुल मिलाकर पाँच लाख पदों पर बहाली की प्रक्रिया अगले साल बिहार विधानसभा चुनाव के पहले पूरी कर ली जाएगी। साथ साथ नगर विकास में जो है तीन हजार पाँच सौ से ज्यादा पदों पर नियमित नियुक्ति की जाएगी। कहाँ कहाँ कितने अधियाचन गए हैं, तो बिहार की अगर हम अपडेट देते हैं आपको, तो बीपीएससी को एक लाख अड़तीस हजार सात सौ इकतालीस, कर्मचारी चयन आयोग को अठारह हजार सात सौ सत्तर, तकनीकी सेवा आयोग को जो सत्ताईस हजार दो सौ इकसठ, विश्वविद्यालय सेवा आयोग को चार हजार दो सौ इक्यासी, पुलिस सेवा आयोग को एक लाख तीन हजार उनतालीस, केंद्रीय चयन परिषद को इक्कीस हजार तीन सौ इक्यानवे, कुल मिलाकर दो लाख ग्यारह हजार सात सौ तिरासी पदों का अधियाचन प्राप्त है। आप लोग चिंता मत करिए, बहुत से विभागों में भर्तियाँ होनी है, तो आपको तैयारी करने की आवश्यकता है। बिहार में विधानसभा चुनाव के पहले बंपर भर्ती होने और बंपर भर्तियों का विज्ञापन आएगा, तो अभी से पढ़ते रहिए और आपको एक सीट लेनी है, फाड़ देना है, फाड़ कर निकलना भी से एक सीट लेनी है आपको। तो जितने भी लोग तैयारी कर रहे हैं बिहार भर्ती की, कमेंट बॉक्स में बताएँ और इस वीडियो को जरूर शेयर करें कि जो मैं जानकारी दूँगा देखिएगा, उसी से मिलता जुलता जानकारी आपको इसके बाद दी जाएगी। इसी तरह से बताने का प्रयास किया जाएगा, भले ही समाचार पत्र में निकला हो, लेकिन मेरी कॉपी करके मेरी तरह बोलने का प्रयास किया जाएगा, तो चिंता हम मत करिए। दोस्तों लगातार अपडेट देता रहता हूं। एक बड़ी अपडेट मैं आपको यूपी ट्रिपल एस सी का देना चाहता हूं, एएनएम भर्ती को लेकर। दोस्तों एएनएम भर्ती की तैयारी कर रहे हो तो परेशान मत हो। एएनएम में तो कटाप की संबंध में पहले बता दिया, एक नंबर वाले मुख्य परीक्षा में बैठेंगे। हाँ, पिछले की तुलना में कटाप अब की बार थोड़ा थोड़ा एक दो नंबर ऊपर जा सकता है। साथ साथ मैं आपको बता दूँ, अगर आप प्रतिदिन दो से तीन घंटे पढ़ाई करते हैं सुबह और दो से तीन घंटे शाम, तो आप एएनएम बन चुके हैं।
महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता बन चुके हैं। मैं गारंटी से कहता हूँ। तो आप इस वीडियो को शेयर कर दें, लाइक कर दें। पूरा वीडियो सुनने के लिए दिल से धन्यवाद।